नमस्ते, मैं हूं Sachin Goyal और लोक कल्याण के लिए चलाए जा रहे इस कार्यक्रम में आपका स्वागत करता हूं।
यूरिक एसिड जो बढ़ जाता है बॉडी में, उसके कारण जो जोड़ों में दर्द रहने लग जाता है, तो ऐसा नुस्खा बता रहा हूं आज जिससे यूरिक एसिड की समस्या ही जड़ से हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। यूरिक एसिड के लिए नुस्खा तैयार करने के लिए अपनी रसोई में से नींबू और अदरक, ये दो चीजें आप निकाल लेना। आपको अदरक को कद्दूकस करके निचोड़कर अदरक का रस निकाल लेना है। एक चम्मच अदरक का रस एक ग्लास हल्के गर्म पानी में डाल लेना है। साथ ही इस पानी में एक नींबू का रस भी डालकर अच्छी तरह से मिला लेना है। अदरक नींबू का ये पानी आपको सुबह सुबह बनाकर खाली पेट पीना है। दोस्तों, इस ड्रिंक को पीने से यूरिक एसिड पेशाब के साथ बॉडी से बाहर निकलने लग जाएगा, जिससे यूरिक एसिड की बढ़ी हुई मात्रा बहुत जल्दी कम होकर नॉर्मल हो जाएगी। साथ ही यूरिक एसिड बनने और बॉडी में इकट्ठा रहने की क्रिया को बैलेंस कर देगा, जिससे यूरिक एसिड का लेवल नॉर्मल रहने लगेगा, बढ़ेगा नहीं। यूरिक एसिड की बहुत ज्यादा प्रॉब्लम है तो आप इस ड्रिंक को लगातार महीने भर तक पी सकते हैं। यूरिक एसिड हाई होने पर फाइबर वाली चीजें जैसे हरी पत्तेदार सब्जियां, पत्ता गोभी, ब्रोकली, ईसबगोल वगैरह खानी चाहिए, क्योंकि फाइबर खून में से यूरिक एसिड को अलग करके बाहर निकाल देता है। चने यूरिक एसिड बढ़ने पर नहीं खाने चाहिए, क्योंकि इनमें प्यूरिन होता है जो यूरिक एसिड बढ़ाता है। रोजाना कसरत जरूर करें, क्योंकि कसरत यूरिक एसिड को कम करती है और नॉर्मल बनाए रखती है। आप इस नुस्खे को यूज कीजिए और इन सावधानियों का ध्यान रखिए, आपका यूरिक एसिड लेवल बहुत ही जल्दी नॉर्मल हो जाएगा।
आप इसे फॉलो कीजिए और मेरे इसी तरह के बहुत आसान घरेलू नुस्खे और health tips देखते रहने के लिए मेरे चैनल Sachin Goyal को सब्सक्राइब कीजिए।